हेलो, हाय, आदाब, नमस्कार सम्मानित साथियों, welcome to YouTube channel TET point Mohammad Yusuf Ali के संग। आज हम बातचीत करने जा रहे हैं मानव संपदा पोर्टल का अपडेट। और जब किसी भी पोर्टल का अपडेट किया जाता है तो उसमें संशोधन भी होता है। तो संशोधन जब होता है तो उसमें कुछ बातें अलग होती हैं, कुछ उन बातों को ध्यान रखना अनिवार्य होता है। यदि हम उन बातों का ध्यान नहीं रखेंगे, उन नियमों का ध्यान नहीं रखेंगे, तो हम वहाँ उस पोर्टल तक उस कार्य को सही ढंग से नहीं निभा सकते। और दूसरा, मानव संपदा पोर्टल पर ऑनलाइन अवकाश हेतु संलग्न किए जाने वाले प्रपत्र एवं प्रपत्र के संलग्नों का विवरण पर चर्चा करेंगे कि जब हम सीसीएल या मेडिकल लीव या कोई भी लीव लेते हैं तो किस लीव के साथ कौन सा प्रपत्र हमको डाउनलोड करना पड़ेगा, कौन सा संलग्न करना पड़ेगा, इस पर आज हम बातचीत करने जा रहे हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन सर्वप्रथम प्राप्त हो सके और शेयर भी करें। शेयर के करने से ज्ञान घटता नहीं, ज्ञान बढ़ता है। साथ ही यदि आप हमारे YouTube चैनल के व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के लिंक के माध्यम से जुड़ सकते हैं। तो चलते हैं आज के वीडियो के शीर्षक की तरफ। मानव संपदा पोर्टल से अवकाश लेने के संबंध में विशेष महत्वपूर्ण सूचना, न्यू अपडेशन। मानव संपदा अपडेट, अब पोर्टल से अवकाश लेते वक्त इन बातों का रखना होगा ध्यान। और नेक्स्ट है, मानव संपदा पोर्टल पर ऑनलाइन अवकाश हेतु संलग्न किए जाने वाले प्रपत्र एवं प्रपत्र के संलग्नों का विवरण देखें। चलते हैं वीडियो की तरफ। मानव संपदा पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन लिए जा रहे अवकाश प्रक्रिया का लगातार दुरुपयोग किए जाने पर महानिदेशक स्तर स्तर से लिया गया स्ट्रिक्ट निर्णय। तो ये महानिदेशक का आदेश है, जो हम कई आदेशों को मिला करके हम ये वीडियो बना रहे हैं। इस चीज़ को आपको ध्यान रखना होगा।
निरीक्षण के दौरान अनुपस्थित पाए जाने के बावजूद भी कर्मचारियों द्वारा पिछले दिनांक में अवकाश लिए जा रहे थे और लिए जा रहे थे आवेदन। मान लीजिए आज हम नहीं गए और अनुपस्थित पाए गए निरीक्षण के दौरान, तो उनको सही दिखाने के लिए वहाँ आवेदन पिछले डेट में दिखाए जा रहे थे तो उसको बंद किया गया है। जैसे हम पिछले डेट में ले लेते थे तो अब उसको हम पिछले डेट में नहीं ले सकते। क्या संशोधन किए गए हैं देखते हैं। पोर्टल पर संशोधन नंबर वन, अब कोई भी कर्मचारी पिछले दिनांक में किसी भी तरह के अवकाश का आवेदन नहीं कर सकेगा। मानव संपदा पोर्टल पर अवकाश का आवेदन करते समय कैलेंडर डायलॉग के पीछे का दिनांक सेलेक्ट नहीं हो सकेगा। जैसे पिछले पिछले डेट का सेलेक्ट कर लेते थे, लेकिन अब पिछले डेट का सेलेक्ट नहीं कर पाएंगे। सिर्फ उसी दिन का हम अवकाश, उसी दिनांक का अवकाश हम ले सकते हैं। अभी अवकाश का आवेदन मानव संपदा पोर्टल पर ब्राउज़र के माध्यम से लॉगिन करें, क्योंकि एम स्थापना पर अभी उपरोक्त प्रक्रिया के अपडेशन का कार्य चल रहा है। शीघ्र ही एम स्थापना पर भी पिछले दिनांक का अवकाश आवेदन नहीं हो सकेगा। तो मानव संपदा पोर्टल पर तो हो चुका है, लेकिन एम स्थापना पर अभी नहीं हुआ है। इस चीज़ को आप ध्यान रखना। पोर्टल पर संशोधन नंबर दो देखते हैं क्या है। संशोधन नंबर दो, जिस दिन का आपको अवकाश लेना है उसी दिन विद्यालय समय से पंद्रह मिनट पूर्व तक ही अवकाश का आवेदन पोर्टल पर स्वीकार किया जाएगा। पहले हम मान लीजिए दोपहर को भी नेट नहीं आ रहा है या कोई परेशानी आ रही थी, कहीं फंस जाते थे, तो हम कुछ लेट भी कर लिया करते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। अब पंद्रह मिनट पूर्व तक ही अवकाश का आवेदन पोर्टल पर किया जा सकेगा। उसके बाद कोई भी आवेदन पोर्टल पर स्वीकार नहीं किया जाएगा। वर्तमान में सात पैंतालीस ए एम के बाद उस दिन का अवकाश आवेदन पोर्टल पर स्वीकार नहीं किया जाएगा। अतः समय से पूर्व संबंधित दिन का अवकाश अप्लाई करें। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब अवश्य करें। कृपया अपने स्तर के शिक्षकों को अवगत कराना सुनिश्चित करें।
मानव संपदा अपडेट, आप पोर्टल से अवकाश लेते वक्त इन बातों का ध्यान रखना होगा। तो चलते हैं जियो की तरफ। कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी उन्नाव, और ये पत्रांक तिरसठ अट्ठावन बासठ दो हज़ार इक्कीस बाईस दिनांक सात सात दो हज़ार इक्कीस का है आदेश। लेकिन ये समस्त खंड शिक्षा अधिकारी जनपद उन्नाव के लिए नहीं है, क्योंकि ये मानव संपदा पोर्टल का है, तो इसलिए ये ऑल यूपी का है। इसको ध्यान में रखकर आपको चलना होगा कि ये उन्नाव का ही नहीं है, क्योंकि मानव संपदा पोर्टल जो है ऑल यूपी का होता है। तो विषय है मानव संपदा पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन अवकाशों की स्वीकृति के संबंध में। उपर्युक्त विषयक अवगत कराना है कि शासन उच्चाधिकारियों द्वारा दिए गए निर्देशों के अनुपालन में कार्यालयों, विद्यालयों में कार्यरत कर्मचारियों को उनके द्वारा लिए जाने वाले अवकाशों की स्वीकृति मानव संपदा पोर्टल ऑनलाइन प्रणाली के माध्यम से समयांतर्गत की जा रही है। ऑनलाइन अवकाश स्वीकृति के समय यह देखने में पाया गया है कि कतिपय शिक्षक, शिक्षिका, कर्मचारियों द्वारा ऑनलाइन अवकाश प्रेषण में अवकाश से संबंधित समस्त आवश्यक पत्राजात संलग्न नहीं किए जा रहे हैं, जिसके, जिससे उनके द्वारा लिए जाने वाले अवकाश की नियमानुसार स्वीकृति नहीं हो पा रही है। अवकाश हेतु संलग्न किए जाने वाले प्रपत्रों का विवरण निम्नलिखित है। तो देखते हैं कौन-कौन से कौन से लीव पर कौन से प्रपत्र लगाए जाएंगे। नंबर एक है मातृत्व अवकाश हेतु आवश्यक पत्राजात। इसमें क्या है, निर्धारित प्रारूप पर फोटो युक्त प्रार्थना पत्र। नंबर दो, फोटो युक्त नोटरी शपथ जिसमें होने वाले बच्चे एवं पूर्व के बच्चे यदि यदि हों तो का स्पष्ट उल्लेख करें, जन्म सहित किया जाए या जन्म प्रमाण पत्र संलग्न किया जाए। और नंबर तीन है अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट पंजीकृत डॉक्टर की परामर्श रिपोर्ट जिसमें I D D दर्शाई गई हो संलग्न करें। तो जब आप मातृत्व मातृत्व अवकाश लें तो ये इन तीन चीज़ों की आप पूर्ति करेंगे, फ़ोटो प्रार्थना पत्र सहित और फ़ोटो नोटरी शपथ पत्र और अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट, ये इन तीन चीज़ों को आपको अपलोड भी करना होगा।
और नंबर दो, बाल्य देखभाल हेतु आवश्यक पत्राजात निर्धारित प्रारूप पर फोटो युक्त प्रार्थना पत्र, फोटो नोटरी शपथ जिसमें समस्त बच्चों का उल्लेख करने के साथ साथ जिस बच्चे हेतु अवकाश लिया जा रहा है उसकी जन्म तिथि का उल्लेख, अवकाश लिए जाने के कारण एवं आवेदित तिथि का स्पष्ट अंकन किया जाए। बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र संलग्न किया जाए। तो बाल्य देखभाल के लिए यदि आप अवकाश ले रहे हैं तो ये दो पॉइंटों का ध्यान रखना होगा। और तीसरा है हमारा इसमें चिकित्सीय अवकाश हेतु आवश्यक पत्राजात। नंबर एक, निर्धारित प्रारूप पर फोटो युक्त प्रार्थना पत्र लगाना होगा और ये अपलोड भी करना होगा। नंबर दो, पंजीकृत डॉक्टर का चिकित्सीय प्रमाण पत्र। इसमें चिकित्सीय अवकाश प्रमाण पत्र में दो डॉक्यूमेंट्स लगाए जाएंगे। अतः आपको निर्देशित किया जाता है कि आप अपने विकास खंड में कार्यरत शिक्षक, शिक्षिकाओं, कर्मचारियों, शिक्षा मित्र, अनुदेशक को उपरोक्त अनुसार आवश्यक प्रपत्रों को संलग्न शासनादेश में निहित व्यवस्था अनुसार अवकाश आवेदन करने हेतु अपने स्तर से निर्देशित करना सुनिश्चित करें। और ये हैं जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी जयसिंह उन्नाव के हैं ये। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब अवश्य करें। TET point by Mohammad Yusuf Ali. धन्यवाद।